हेलो एवरीवन, आज है 26 जून और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Ambuja Cements के बारे में। तीन सौ साठ रुपए का ये शेयर है और काफ़ी दिनों से ये चर्चा में भी है जब से Adani Group इसको खरीदने वाला है, अंबुजा और एसीसी दोनों ही। वीडियो में डिस्कस करेंगे कि Ambuja Cements क्या खरीदारी के लिए अट्रैक्टिव है कि नहीं, क्योंकि देखा जाए तो कोई बहुत बड़ी गिरावट नज़र नहीं आई है यहाँ पर, तो बातचीत करना बनता भी है। तो वीडियो को शुरू करो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो तीन सौ साठ रुपये का शेयर है Ambuja Cements का, और एक महीने में अगर हम देखें तो जहां मार्केट भैया पछाड़ रहा था सबको एक महीने में, वहां अंबुजा में गिरावट नहीं थी। तीन सौ सत्तर से ये बस तीन सौ पचपन, तीन सौ साठ तक ही गया ये, कोई बहुत बड़ी गिरावट अंबुजा में थी ही नहीं। जहां बाकी फंडामेंटली स्ट्रांग कंपनियां टूट के बिखर रही थी, वहां अंबुजा नहीं टूटा, जिसका सबसे बड़ा रीजन है भैया Adani Group. और यहां पर देखा जाए एक साल में तो पिछले एक साल में Ambuja Cements में चार परसेंट का ही ग्रोथ है, क्योंकि देखो जब से खबर आई ना तब से इसने दौड़ना शुरू किया है, अब स्टेबल हो रहा है, ठीक है। वरना अब तक Ambuja Cements ने कोई खास अच्छा परफॉर्म नहीं किया है, आपको वो भी बता दे। चार सौ चालीस रुपए तक का हाई था, टूट के बिखर गया था ये, तीन सौ, दो सौ अस्सी तक चला गया था ये। बाद में डेफिनेटली तेजी आई, तीन सौ पचासी तक गया ये, लेकिन अब लगातार टूट भी रहा है, लेकिन स्टेबल नजर आ रहा है। उतनी बड़ी गिरावट नहीं है जितनी पूरे बाजार में थी, जितनी बड़ी बड़ी कंपनियों में थी। यहाँ पर तीन साल की बात करें Ambuja Cements में तो पिछले तीन साल में Ambuja Cements में सड़सठ परसेंट का ग्रोथ है। एक सौ चालीस रुपए का था ये कोविड के वक्त, बहुत बड़ी रफ्तार पकड़ी इसने, चार सौ चालीस तक गया ये। अब टूटा भी जरूर, लेकिन अब धीरे धीरे संभल रहा है। दस साल की बात करें तो पिछले दस साल में लॉन्ग टर्म का अगर हम व्यू पकड़ के चले, लॉन्ग टर्म का व्यू पकड़ के चले, एक सौ पंद्रह परसेंट का ग्रोथ जरूर है, लेकिन अगर आप देखो तो जो तेजी यहां पर बनी थी वो सिर्फ कोविड के बाद बनी है। कोविड के बाद ही इतनी बड़ी रफ्तार बनी, वरना इससे पहले Ambuja Cements में कोई उतनी बड़ी रफ्तार थी डेफिनेटली। एक सौ पंद्रह से ये पहुंचा जरूर था ये तकरीबन तीन सौ तक, लेकिन टूटा बिखरा टूटा बिखरा चल रहा था इसका। कोई उतना बड़ा डिसाइसिव, आप कहते हैं ना जो बड़ी फंडामेंटल गुड कंपनी में देखने को मिलता है कि यार शेयर धीरे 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 ऊपर की तरफ ज्यादा नजर आता है, यहाँ पे वो चीज नहीं थी। लेकिन अब देखना इंटरेस्टिंग होगा कि क्या होता है इनका आने वाले दिनों में, क्योंकि भैया Adani Group के हाथ में जाएगा तब तो भैया बहुत बड़े बड़े प्लान्स हो सकते हैं इस कंपनी को लेकर फ्यूचर में। लार्ज कैप शेयर है, इकहत्तर हज़ार करोड़ से भी ज्यादा का इसका मार्केट कैप है, वॉल्यूम देखें तो सत्ताईस लाख से भी ज्यादा का इसका वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। कंपनी के रेवेन्यू अगर आप देखो तो ऑलमोस्ट स्टेबल है, और इवन जो इनके प्रॉफिट्स भी है वो भी स्टेबल नजर आ रहे हैं। Ambuja Cements, अगर सबसे पहले मैं आपको इनके रेवेन्यू और उन सारी चीज़ों के बारे में अगर हम बात करें तो रेवेन्यू में कोई उतना बड़ा जंप नहीं है, ठीक है। जो चौबीस हज़ार करोड़ का रेवेन्यू था वो डेफिनेटली उनतीस हज़ार करोड़ गया है, लेकिन उससे पहले सत्ताईस हज़ार करोड़, छब्बीस हज़ार करोड़ तक के भी रेवेन्यू देखने को मिले हमें साल भर की अगर हम बात करें तो। लेकिन देखो फ़ायदा ये है कि अगर अंबुजा सीमेंट एसीसी अगर Adani Group में जाता है, Adani Group इसको खरीदता है, तो जाहिर सी बात है सबसे पहली जो चीज़ यहाँ पर होगी वो यह है कि देखो अदानी अपने आप में कई सारी बड़ी कंपनी है भैया, बहुत बड़ी कंपनी है, इनका पोर्ट का, इनका एयरपोर्ट का काम काज चलता रहता है, तो जो जो डिमांड रहती है सीमेंट वगैरह की वो डेफिनेटली यहीं से पूरी हो जाएगी और कहीं ना कहीं इन अंबुजा को भी बहुत बड़ा क्लाइंट भी अपने आप में मिल ही जाएगा। इसके अलावा अदानी के जो कॉन्टेक्ट्स है, खास करके गवर्नमेंट बॉडीज में जो कॉन्टेक्ट है वो काफ़ी बड़े पैमाने पर है। तो ऐसे में अगर अदानी के पास सीमेंट इंडस्ट्रीज भी का भी होगा तो भैया सरकार के भी कई सारे इंफ्रा के काम काज चलते रहते हैं, कई सारे स्टेट्स में अदानी की काफ़ी बड़ी मजबूत पकड़ है, तो उसका भी बड़ा फायदा इनको मिल सकता है। लेकिन हाँ, ये तभी होगा जब अदानी के पास जाएगा तो, अगर नहीं जाएगा, बीच में कोई गड़बड़ हो गई, तब भैया मान लो कि ये वापस टूटेगा। यहाँ पर अगर आप देखो तो रेवेन्यू डेफिनेटली इनके, सॉरी, इनके जो प्रॉफिट्स है वो तीन हज़ार करोड़ के थे दो हज़ार अठारह फाइनेंशियल ईयर में, बाद में कम हुए ये दो हज़ार सात सौ पैंसठ करोड़ रहा, फिर तीन हज़ार नब्बे करोड़ रहा, फिर तीन हज़ार छः सौ नब्बे करोड़ रहा। तो इक्कीस में ज़्यादा है, डेफिनेटली ज़्यादा है, लेकिन देखना ये होगा कि आने वाले दौर में कैसा परफॉर्म करता है ये। Ambuja Cements अगर हम देखें तो डेफिनेटली खरीदारी करने का सही मौका है, वो शायद ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है, अच्छा डिविडेंड भी पे करा है, क्योंकि डिविडेंड की मैं बात करूं तो भैया इन्होंने डिविडेंड तो बहुत भारी भरकम पे किए हैं। चाहे यहाँ पर हम बात करें दो हज़ार बाईस में छः रुपये तीस पैसे हैं, इक्कीस में कोविड की वजह से एक रुपये का ही है, लेकिन बीस में सत्रह रुपये का था इनका डिविडेंड, उससे पहले डेढ़ रुपये का था, लेकिन पिछले दो सालों से डिविडेंड काफ़ी कम है। इवन दो हज़ार इक्कीस में तो ना के बराबर इन्होंने डिविडेंड पे किया है, लेकिन बाईस में दोबारा इन्होंने डिविडेंड छः रुपये तीस पैसे का पे ज़रूर किया है, जो कि अच्छा कह सकते हो आप, इसे उतना भी ख़राब नहीं है। Ambuja Cements को लेकर देखें तो उनचास परसेंट एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। पच्चीस का पी है जो सेक्टर पी ग्यारह से काफ़ी ज़्यादा है, तो पहली चीज़ सस्ता तो नहीं है, महंगा है इस रेंज में। और Ambuja Cements को लेकर शेयर होल्डिंग की अगर हम बात करें तो sixty three point nineteen percent की होल्डिंग है प्रमोटर के पास, seven point fifty four mutual fund के पास, और म्यूचुअल फंड लगातार खरीदारी कर रहे हैं क्योंकि जून में म्यूचुअल फंड्स के पास जो होल्डिंग थी वो सिर्फ साढ़े चार परसेंट की थी और अब बढ़ के हो चुकी है साढ़े सात परसेंट की। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन की एट पॉइंट सेवेंटी परसेंट की होल्डिंग है, एफ आई की ट्वेल्व पॉइंट नाइन्टी सेवन परसेंट की होल्डिंग है, रिटेल और अदर्स की सेवन पॉइंट सिक्सटी परसेंट की होल्डिंग देखने को मिल रही है। ओवरऑल Ambuja Cements देखो मैं मानता हूँ कि कंपनी का बिजनेस तगड़ा है, लेकिन कंपनी के बिजनेस को और बड़े मतलब और बड़ा बन सकता है अगर ये अदानी के हाथ में जाएगा तो, अगर नहीं जाएगा तो कहीं ना कहीं कह सकते हो आप इनको कि कहीं ना कहीं शॉर्ट हैंडेड रहने वाले हैं ये आने वाले दौर में।
तो पहली चीज़ ये कि खरीदारी करने के मौके तभी है, तभी है, तभी है जब अदानी के पास जाएगा, पहली चीज़, क्योंकि जाहिर सी बात है अदानी के पास रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा है सीमेंट और बाकी चीज़ों की, क्योंकि कंपनी जो है वो पोर्ट में भी है, कंपनी जो है वो एयरपोर्ट में भी है और कंपनी भैया इंफ्रा में भी है। तो याद रखिए अदानी की रिक्वायरमेंट ज़्यादा है और कहीं ना कहीं वो सारी रिक्वायरमेंट फुलफिल करने का काम अंबुजा को मिलेगा। इसके अलावा अदानी के जो कॉन्टैक्ट्स है, चाहे वो गवर्नमेंट बॉडी में हो, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट की बात करें, सेंट्रल गवर्नमेंट की अगर हम बात करें, भैया हर जगह इनको पावर प्रोजेक्ट मिलते जा रहे हैं। तो जाहिर सी बात है आने वाले दौर में भी अदानी को अगर पास जाएगा अंबुजा तो कहीं ना कहीं हेल्प अंबुजा की हो सकती है, बड़े ऑर्डर्स और बड़े प्रोजेक्ट इनको मिलेंगे। बस शर्त सिर्फ इतनी है कि ये अपनी कैपेसिटी को बढ़ा पाए। तो ओवरऑल मैं इतना ही कहूँगा Ambuja Cements को लेकर कि अभी भी कुछ भी कहना थोड़ा सा जल्दबाजी होगी अगर, लेकिन हाँ ये चीज़ ज़रूर है कि डिपेंड करेगा इसकी ग्रोथ के अंबुजा अदानी के पास जाता है कि नहीं। अब काफ़ी लोग इसको अपोज भी करेंगे यार अदानी के पास ही क्यों जाना चाहिए, क्यों? तो, तो पहली चीज़ है कि भैया कॉन्टेक्ट है उनके पास, और अगेन अंबुजा के जो मालिक है वो खुद निकलना चाहते हैं। तो ओवरऑल मैं इतना ही कहूँगा कि अंबुजा तीन सौ साठ रुपये, पहली चीज़ सस्ता तो नहीं है ये, ठीक है, लेकिन अगर अदानी के पास जाएगा तो सस्ता है, मतलब इस रेंज में भी खरीदारी के मौके हैं। लेकिन अगर किसी न किसी तरीके से अगर डील बीच में कुछ नहीं हो पाती है तो अगेन कहूँगा बड़ी गिरावट के लिए भी अभी आपको प्रिपेयर्ड रहना पड़ेगा। वीडियो को यहीं पर एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक कर शेयर करें, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और Ambuja Cements के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.